अलो बिर्लियंट्स अभी हम करने जाने हैं शिश्ट क्लास के लिए मैथेमाटिक्स चैप्टर नमबर वन नौइंग आर नमबर्स और उसका ये ट्राइदीज है पेज नमबर नाइंटीन के ऊपर इसमें क्या करना है हमें राउंड दीज नमबर्स टू दा नियरस्ट टैंस हमें इन नमबर्स को नियरस्ट टैंस पर राउंड राउंड ओफ करना है नियरस्ट टैंस के ऊपर याद रखिएगा सिरफ टैंस डिजिट को हमें बदरना है और जो टैंस डिजिट के बाद जो नेक्स डिजिट है दैट इ और यह कैसे होगा तो जैसे करेंगे और भी ज्यादा क्लारिटी हो जाएगी तो चलिए करते हैं कि ब घुच जोग। लिएकी करते हैं राउंड ओफ ट्वंटी एट तो हमें टैन्स को करना है अब अगर जिसको हमें राउंड ओफ करना है उसके बाद का डिजेट अगर जीरो, वान, टू, थ्री या फिर फोर है तो वो नमबर नहीं बढ़ेगा तो जैसे मान लिया कि हमारे पास 52 है तो 52 में हमें 5 को राउंड ओफ करना है तो यह जो 2 है ना यह 2 इस कटेगरी में आता है तो इसका मतलब यह कुछ नहीं बढ़ेगा 5 का 5 रहेगा और इसके राइट अंड प्लेस पर जितने भी डिजिट्स है वो सारी 0 तो यह 50 बन गया ओके तो राउंड इंग राउंड ओफ 28 तू दा निरेस्ट तेंस इस इकल टू तू के बाद का अगर नंबर यानि कि जिसको में राउंड ओफ करना है अगर उसके बाद का नंबर 5,6,7,8 या फिर 9 हो तो जिसको राउंड ओफ करना है वो एक भड़ जाएगा और उसके राउंड इंड सैड में जितनी डिजिट्स है वो सारी 0 तो अभी 2 के बाद 8 आ रहा है जो की इस कैटेगरी का है तो यह जो नंबर है यह 0 हो जाएगा और जो यह नंबर है एक भड़ जाएगा 3 के बाद का नंबर यह 2 है जो की इस कैटेगरी में आ रहा है तो इसलिए यह जो है ना 3 का 3 रहेगा और इसके राइट एंड सैड में जितनी डिजिट्स है वो 0 तो यह भी 30 आएगा ठीक है जैसे कि अब आगर मान लिया कि आपके आप कोई चीज खरीदने जा रहे हो और उसके अंदर आपके पास अमाउंट लगी है आपका खर्चा जो बैठा है वो 32 रूपीज बैठा है किसी भी चीज का तो वह क्या आप कहोगे उसके कि भी जो आसपास 30 के आसपास ही पैसे खर्च हुए है है ना 40 के आसपास तो नहीं कहेंगे 50 के आसपास तो नहीं कहेंगे तो वैसे ही यह राउंड ओफ का केस होता है नेक्स नंबर है हमारे पास 52 इसमें देखेंगे तो फिर फाइव को राउंड ओफ करना है तो इसके बाद की डिजिट कर देखनी है जिसको राउंड ओफ करना हो उसके बाद की डिजिट टू है जो कि इस कटेगरी की है यानि कि यह फाइव का फाइव रहेगा यह बढ़ेगा नहीं और इसके बाद की जीरो ओके क्लियर हुआ अब नेक्स्ट के बाद फॉर्टी वन और मैं यह सारे इसी प्रकार से लिख लेता हूं अब देखिए हमें 41 में 10th place यानि की 4 को round off करना है इसके बाद जो digit है 1 जो की इस category की है तो इसका मतलब यह number नहीं बढ़ेगा 4 का 4 रहेगा और जो once digit 0 3 को round off करना है 3 के बाद की digit 9 है जो की इस category की है है ना 4 से greater है तो यह 3 का यह बढ़ जाएगा और 4 बन जाएगा और बाद की 0 इसी तरीके जिए 4 है यह 5 बन जाएगा और बाद की digit 0 अब 6 को round off करना है 6 के बाद है 4 जो की 5 से छोटा है जिसकी वज़े से 6 का 6 रहेगा बढ़ेग नहीं और यह 6 ही रहा और जो 4 है वो 0 में convert हो गया next 5 को round off करना है 5 के बाद की digit जो है वो 4 से greater है इसका मतलब यह बढ़ जाएगा 5 का हो गया 6 और 9 का हो गया 0 9 को round off करना है हमें 9 के बाद 9 है इसका मतलब 9 का बन जाएगा 10 और जो 9 है राइट हैं जो डिजिट बच गए सारी वो 0 हो जाएगी अगर ज्यादा डिजिट होती तो सारी डिजिट राइट हैं में जिसको round off कर रहे हैं उसके बाद की डिजिट सारी 0 हो जाती है 215 की बाद करें तो देखिए left hand side नहीं बदलेगी left hand side वितनी वैसी की वैसी ही रहेगी वो यहां clear हो जाएगा 1 को round off करना है 1 के बाद है 5 तो 4 से greater है वो 5 या 5 से ज़्यादा number हो तो वो round off हो करके वो सारी 0 हो जाती है और जो जिसको round off करना है वो एक बढ़ जाएगा तो 22 बनाई है 21 था 22 बन गया और जो 5 है वो 0 में करमट हो गया इसी तरह के से 5 को round off करना है तो 5 के बाद digit 5 से less है तो 145 का 145 ही रहेगा और जो यह digit है यह बन जाएगी 0 similarly here 293 है अब आप देखिए 3 के बाद जो digit है 5 से greater है इसका मतलब यह जो है एक भढ़ जाएगा 2940 यह round off हो गया clear है न तो यह था nearest tense में हमें round off करना hope so यह आपको समझ में आ गया होगा तो मिलते हैं next वीडियो में पहले देख लेते हैं कहीं यहाँ पर तो कोई try दीज नहीं है हाँ जी next page पर है 20 page पर तो हम इस यह try दीज next वीडियो में करेंगे hope so you are able to understand it fully ठीक है तो मिलते हैं next वीडियो बाई